Hello friends, welcome to crazy GK trick. दोस्तों, आज के वीडियो लेक्चर में हम फिजिकल ज्योग्राफी का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक मरुस्थलीकरण या फिर Desertification को बहुत ही डिटेल में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, आज का जो ये हमारा वीडियो लेक्चर होने वाला है वो आपके जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं, चाहे यूपीएससी का एग्जाम हो, स्टेट पीसीएस का एग्जाम हो, रेलवे हो, एसएससी हो, या फिर कोई अन्य सब इंस्पेक्टर हो, पुलिस हो, सेंट्रल लेवल का एग्जाम हो या फिर स्टेट लेवल का एग्जाम हो, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा टॉपिक इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है, तो आज के टॉपिक को आप अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए हम सीधे को टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम मरुस्थल या फिर डेजर्ट की डेफिनेशन को समझ लेते हैं कि आखिर मरुस्थल होते क्या हैं या फिर इनका विकास कहाँ पर होता है, ये कहाँ पर बनते हैं। तो देखिए, पृथ्वी पर स्थित वह क्षेत्र जहां पर 25 सेंटीमीटर से कम वार्षिक वर्षा होती है, वहां पर मरुस्थलों का विकास होता है या फिर डेजर्ट का विकास होता है या फिर उनका फॉर्मेशन होता है। ठीक है, तो इसकी एक डेफिनेशन है बच्चों, जिस स्थान पर भी पृथ्वी पर 25 सेंटीमीटर से कम वार्षिक वर्षा होगी, वार्षिक वर्षा जरूर याद रखना, जहां पर भी 25 सेंटीमीटर से कम वार्षिक वर्षा होगी या फिर प्रेसिपिटेशन कम होगा, वहां पर मरुस्थलों का विकास होता है। तो ये आपको एक पॉइंट ही याद रखना है, वर्षा। ठीक है, इसके अलावा मरुस्थलों के प्रकार देख लेते हैं कि कितने टाइप की ये मरुस्थल होते हैं। एक होते हैं बच्चों उपोष्ण कटिबंधीय मरुस्थल, सब ट्रॉपिकल डेजर्ट। एक होते हैं शीत मरुस्थल या फिर कोल्ड, कोल्ड डेजर्ट या फिर ठंडे मरुस्थल। एक होते हैं तटीय रेगिस्तान या फिर मरुस्थल या फिर कोस्टल डेजर्ट। एक होते हैं ध्रुवीय मरुस्थल, ठीक है, या फिर पोलर डेजर्ट। तो ये मुख्यतः चार प्रकार के डेजर्ट होते हैं। कहीं-कहीं आप देखेंगे तो पांच प्रकार के डेजर्ट भी बताता है। एक आंतरिक डेजर्ट भी बताता है, है ना, आंतरिक या फिर इंटीरियर डेजर्ट भी बताता है। कहीं-कहीं आप देखेंगे तो आपको रेन शेडो डेजर्ट भी बताता है, वृष्टि छाया क्षेत्र वाले मरुस्थल भी बताता है। तो वो सब भी इन्हीं के अंतर्गत आ जाएंगे। तो मुख्यतः ये चार प्रकार के मरुस्थल आपको याद रखना है। ठीक है, अब ये क्या होते हैं अभी हम यहाँ पर एक एक करके डिटेल में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ठीक है, जैसे उपोष्ण कटिबंधीय के अंतर्गत मैक्सिमम जो गर्म मरुस्थल होते हैं वो आ जाते हैं 35-40 डिग्री के आसपास के जो मरुस्थल हैं, है ना। इसके अलावा शीत मरुस्थल में जितने ठंडे मरुस्थल हैं, गोबी मरुस्थल हो गया, ये सभी आ जाएंगे इसके अंतर्गत। तटीय मरुस्थल के अंतर्गत आटाकामा आ जाएगा, है ना, नामिब आ जाएगा। तो ये तटीय मरुस्थल मतलब जो समुद्र के किनारे स्थित हैं वो आ जाएंगे। ध्रुवीय मरुस्थल के अंतर्गत आर्कटिक, अंटार्कटिक जो मरुस्थल हैं वो इसके अंतर्गत आ जाएंगे। ठीक है, तो मुख्यतः ये चार प्रकार के बच्चों मरुस्थल होते हैं, आपको याद रखना है। कहीं कहीं सिर्फ दो प्रकार में भी इनका डिवीजन कर देता है। एक कर देता है शीत मरुस्थल, है ना, शीत मतलब जो ठंडे मरुस्थल होते हैं, और गर्म मरुस्थल, ठीक है, उष्ण मरुस्थल। तो सिर्फ दो प्रकार में कहीं कहीं डिवीजन करता है। तो मुख्यतः हम ये चार प्रकार से यहाँ पर पढ़ेंगे और इनके अंतर्गत ही सारे मरुस्थल आपके कवर हो जाएंगे बहुत अच्छे से। ठीक है, इसके अलावा यदि आप एरिया के अकॉर्डिंग देखेंगे सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है, तो आपको याद रखना है अंटार्कटिका विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है। आर्कटिक सब सेकंड नंबर का सबसे बड़ा है। थर्ड पर आता है सहारा जो कि गर्म मरुस्थल है, उष्ण मरुस्थल है। इसके अलावा अरेबियन चौथा बड़ा मरुस्थल है। ठीक है, अब देखिए जब मरुस्थल शब्द या फिर रेगिस्तान रेगिस्तान वगैरह शब्द जब आप सुनते हैं, डेजर्ट्स शब्द आप सुनते हैं, तो आपके दिमाग में एक इमेज बनती है कि रेत ही रेत है, पानी बिल्कुल नहीं है, गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो ऐसा नहीं है। जो डेजर्ट होते हैं बच्चों, ये गर्म भी होते हैं और ठंडे भी होते हैं, है ना। तो जैसे अंटार्कटिक और आर्कटिक हैं, ये भी एक प्रकार के मरुस्थल ही हैं, है ना। ठंडे मरुस्थल हैं या फिर आप बोलें ध्रुवीय मरुस्थल हैं। तो आपको याद रखना है विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है, तो अंटार्कटिक। दक्षिण में आप देखेंगे, साउथ पोल में आप देखेंगे तो आपको अंटार्कटिक एक महाद्वीप भी है, तो ये अपने आप में एक मरुस्थल है, डेजर्ट है, सबसे बड़ा मरुस्थल है। आर्कटिक दूसरा सबसे बड़ा मरुस्थल है, और यदि आप गर्म मरुस्थल की बात करेंगे तो सबसे बड़ा सहारा है। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा इनमें से कौन सा सबसे बड़ा मरुस्थल है। यदि ऑप्शन में अंटार्कटिक आर्कटिक है तो आप इनको चूज करेंगे, यदि ये दोनों ऑप्शन में नहीं है और सहारा ऑप्शन में तो फिर आप इसको चूज कर सकते हैं, क्योंकि सबसे गर्म, सबसे बड़ा गर्म या फिर हॉट डेजर्ट जो है वो सहारा, और ओवरऑल में आप सबसे बड़ा देखेंगे तो अंटार्कटिक, अंटार्कटिक डेजर्ट सबसे बड़ा है। ठीक है, चलिए आगे और हम डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको और चीजें अच्छे से क्लियर होंगी। अब देखिए मरुस्थल की कुछ विशेषताएं भी होती हैं, उनको भी हम देख लेते हैं कि इनकी क्या विशेषताएं होती हैं। तो देखिए पहली बात तो हमने देख लिया कि जो गर्म मरुस्थल होते हैं यहाँ पर वर्षा बहुत कम होती है और तापमान बहुत अधिक होता है। ठीक है, टेम्परेचर देखिए अब यदि गर्म मरुस्थल होगा, ठीक है, तो वर्षा तो दोनों में कम होगी, चाहे वो गर्म हो या फिर ठंडा हो, लेकिन जो गर्म मरुस्थल होंगे यहाँ पर टेम्परेचर बहुत अधिक होता है और जो ठंडे मरुस्थल होते हैं यहाँ पर बहुत कम होता है। ठीक है, तो ये ठंडे और गर्म के अनुसार बदल जाएंगी चीजें। ठीक है, इसके अलावा मरुस्थल की जो वनस्पति होती है उसको मरुद्भिदी या फिर जीरोफाइट कहा जाता है। यह बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से कई बार एग्जाम में भी क्वेश्चन आता है कि जो मरुस्थलों में वनस्पतियां पाई जाती हैं उनको क्या कहा जाता है, तो उनको जीरोफाइट, जीरो फाइट कहा जाता है, या फिर हिंदी में इसके लिए वर्ड है बच्चों मरुद्भिदी, है ना। दोनों याद रखना है, मैक्सिमम आपको जीरो फाइट याद रखना है क्योंकि यहां से एग्जाम में क्वेश्चन ज्यादा पूछा जाता है। ठीक है, तो ऐसे स्थान जहां पर न्यूनतम वर्षा होती है, बहुत कम वर्षा होती है, 25 सेंटीमीटर से कम वार्षिक वर्षा होती है, वहां पर जीरो फाइट वनस्पति होती है। इनकी विशेषताएं क्या होती हैं बच्चों, इन वनस्पति की विशेषताएं होती हैं कि ये कटीले वृक्ष होते हैं, है ना, क्योंकि जहां कम वर्षा होगी तो वहां पर कटीले वृक्षों का ही विकास होगा। कटीले वृक्ष मतलब उनमें कांटे होंगे, छाल मोटी होगी, जड़ें बहुत लंबी होंगी, जैसे नागफनी हो गया, बबूल हो गया, कैक्टस हो गया, ये सारी चीज। ठीक है, तो इनकी विशेषता होती होती है कटीले वृक्ष होते हैं, जड़ें इनकी काफ़ी गहराई तक जाती हैं पानी की तला, तलाश में, वृक्षों का जो छाल होता है काफ़ी मोटा होता है, कांटे वगैरह बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। तो इन वनस्पतियों की ये विशेषता होती है और कम वर्षा वाले स्थानों में इनका विकास होता है। आगे बात करते हैं, ये जो मरुस्थल होते हैं बच्चों, यहाँ की जो जलवायु होती है ना बहुत शुष्क होती है। शुष्क से मतलब क्या है, ड्राई, है ना। ड्राई का मतलब है इसमें जो वायु होगी इसमें नमी या फिर आर्द्रता बिल्कुल नहीं होगी, है ना, बिल्कुल कम होगी, न्यूनतम होगी या फिर नहीं होगी। ठीक है, तो आपको याद रखना है यहाँ पर शुष्क वायु या फिर शुष्क जलवायु पाई जाती है, ड्राई एयर पाई जाती है। यदि उसको मान लीजिए थोड़ा बहुत कहीं नमी मिलेगी भी तो वो उसको खींच लेगी वो हवा। ठीक है, देखिए, शुष्क वायु क्या होती है? वायु में नमी की मात्रा बहुत कम होती है, न्यूनतम। यदि मान लीजिए कहीं थोड़ी बहुत नमी है भी तो ये शुष्क हवा उसको एब्जॉर्ब कर लेगी, ठीक है। आगे बात करते हैं। इसके अलावा जो ये मरुस्थल होते हैं, अभी हमने बात की कि पतली पत्तियाँ होती हैं यहाँ पर, जो भी वनस्पतियों का विकास हो, होता है उसमें पतली पतली पत्तियाँ होती हैं, नुकीली पत्तियाँ होती हैं, कांटेदार वृक्ष होते हैं, मोटे छाल होते हैं वृक्षों के, है ना। तो ये इनकी विशेषताएँ होते हैं। जड़ें काफ़ी लंबी जाती हैं पानी की तलाश में, तो ये यहाँ पर जो भी वनस्पतियों का विकास होता है उनकी विशेषताएँ होती हैं, है ना। इसके अलावा जैसे आप देख लीजिए कौन कौन सी वनस्पतियां होती हैं, बबूल, रामबास, खैर, खजूर, रांग, नागफनी, कैक्टस वगैरह, ये सब गर्म मरुस्थलों की वनस्पतियां हैं, है ना। गर्म या फिर जो हॉट डेजर्ट होते हैं उनकी ये विशेषता है, उनकी ये वनस्पतियां हैं। इसके अलावा जो शीत मरुस्थल होते हैं वहां पर लाइकेन, कवक, शैवाल, ये सारी वनस्पतियां ठंडे मरुस्थल या फिर शीत मरुस्थल में पाई जाती हैं। तो ये कुछ विशेषताएं हैं बच्चों मरुस्थलों की, आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बात करेंगे। चलिए अब हम थोड़ा मरुस्थलों का वितरण समझ लेते हैं कि जो हमारी अर्थ है, हमारे जितने भी कॉन्टिनेंट है, वहां पर कहां-कहां पर मरुस्थलों का विकास होता है, कहां-कहां ये पाए जाते हैं। तो सबसे पहली बात तो एक बात समझ लीजिए कि जो विषुवत रेखीय क्षेत्र होता है या फिर इक्वेटोरियल रीजन होता है, है ना, यहां पर कभी भी मरुस्थल आपको देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि हमने मरुस्थल की डेफिनेशन में समझा है कि जहां पर 25 सेंटीमीटर से कम प्रेसिपिटेशन होता है, 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा होती है, वहां पर ही मरुस्थलों का विकास होता है। और आपने पढ़ा होगा कि जो हमारा भूमध्य रेखा वाला क्षेत्र होता है बच्चों, ठीक है, भूमध्य डोल्ड्रम क्षेत्र आप बोल सकते हैं, 0 से 5 डिग्री के बीच में, है ना, यहां पर सर्वाधिक वर्षा होती है, रेगुलर बेसिस पर वर्षा होती है ना, तो इस रीजन में सर्वाधिक वर्षा होती है, इस कारण से इस रीजन में कभी भी आपको मरुस्थलों का विकास देखने को नहीं मिलेगा। यहां पर देखिए एक मैप मैंने डाला है, यहां पर देखिए ये, ये वाला रीजन जो है, यहां पर देखिए कोई भी मरुस्थल आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। जितने भी मरुस्थल हैं मैंने यहां पर लिखे हुए हैं, लेकिन आपको इस रीजन में कभी भी मरुस्थल नहीं देखने को मिलेगा। उसका रीजन है कि यहाँ पर वर्षा पर्याप्त होती है, बहुत अधिक वर्षा होती है, इस कारण से यहाँ पर कभी भी मरुस्थलों का विकास नहीं होगा, मरुस्थल नहीं बनेंगे। तो आपको एक बात तो याद रखना है कि विषुवत रेखीय क्षेत्र या फिर इक्वेटोरियल रीजन में कभी भी मरुस्थलों का विकास नहीं होता है, ठीक है, ये पॉइंट आपको याद रखना है। यहाँ कभी भी मरुस्थल नहीं पाए जाएंगे क्योंकि यहाँ पर पर्याप्त मात्रा में वर्षा होती है, ठीक है। चलो एक पॉइंट आपको क्लियर हो गया। दूसरा पॉइंट है बच्चों की पूरी अर्थ में आपको मैक्सिमम जो मरुस्थल मिलेंगे ना वो 30 से 40 डिग्री के आसपास मिलेंगे, या ठीक है, या फिर 25 से 40 बोल लीजिए। इस रीजन में आपको सर्वाधिक मरुस्थलों का विकास देखने को मिलेगा, सर्वाधिक मरुस्थल आपको यहाँ पर डेवलप्ड दिखेंगे। इस क्षेत्र में सर्वाधिक मरुस्थल पाए जाते हैं। इस क्षेत्र में ठंडी हवाएं नीचे उतरती हैं और ये ठंडी हवाएं वर्षा नहीं करती, इसी कारण से इन अक्षांशों में सर्वाधिक मरुस्थल देखने को मिलते हैं। अब जरा आप मैप देखिए, ठीक है, ये देखिए, ये मैंने 30 से 40 के अक्षांश बनाए हैं, 30 से 40 के अक्षांश बनाए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ठीक है, ये 30 से 40 का अक्षांश है और 30 से 40 ये दक्षिण में है, ठीक है। अब सर्वाधिक मरुस्थल बच्चों आपको यहाँ पर ही देखने को मिलेगा। जैसे देखिए यहाँ पर पूरी अमेरिका के में है, अभी हम पढ़ेंगे एक एक मरुस्थल डिटेल में, जैसे ग्रेट बेसिन हो गया, मोजावे हो गया, सोनोरन हो गया, चिहुआहुआन हो गया, ये सब आपको 30 से 40 के आसपास ही देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आटाकामा वगैरह देख लीजिए, यहाँ नामिब देख लीजिए, यहाँ पर पूरे ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट है पूरा, है ना। यहाँ पर आप देख लीजिए थार भी इसके आसपास है, सहारा यहाँ पर है। तो मैक्सिमम मरुस्थलों का विकास आपको 30 से 40 डिग्री के आसपास ही देखने को मिलेगा। अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा, सर आप ये बताइए कि क्यों देखने को मिलेगा यहाँ पर? तो यहाँ पर रीजन ये है कि अभी हमने देखा था कि 25 सेंटीमीटर से जहाँ पर भी कम वार्षिक वर्षा होती है वहाँ पर मरुस्थलों का विकास होता है, ठीक है। तो 30 से 40 डिग्री के बीच में बच्चों यहाँ पर वर्षा की मात्रा बहुत न्यूनतम होती है, है ना। क्यों न्यूनतम होती है वह भी हम समझते हैं। देखिए यहाँ पे क्या होता है कि विषुवत रेखा में साल भर टेम्परेचर अधिक होता है, है ना। यहाँ से पवनें ऊपर उठती हैं, है ना, क्षोभ सीमा तक जाती हैं, फिर वहाँ से नीचे उतरती हैं, और नीचे कहाँ पर उतरती हैं, इस प्रकार से आप समझिए, यहाँ से पवनें ऊपर उठेंगी और यहाँ पर 30 से 40 डिग्री में दोनों गोलार्धों में नीचे उतरती हैं, है ना। देखिए क्या होगा, इक्वेटोरियल रीजन में या फिर विषुवत रेखीय क्षेत्र में टेम्परेचर हमेशा ज्यादा रहता है, तापमान हमेशा ज्यादा होता है, है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, पवनें लगातार गर्म होंगी और गर्म होकर के ऊपर उठेंगी, ठीक है, संवहनी धाराओं के रूप में ऊपर उठेंगी, ऊपर जाकर के वो ठंडी होंगी, है ना, ठंडी होती है और यहाँ पर वर्षा करती हैं। और कुछ हवाएँ कहाँ क्या होता है, 30 से 40 डिग्री में मुड़ती हैं, क्षोभ सीमा पर जाकर के, क्षोभ मंडल की जो ऊपरी सीमा होती है 150 किलोमीटर की मोटी परत होती है, वहाँ पर जाकर के ये 30 से 40 डिग्री में नीचे उतरती हैं, है ना। और यहाँ पर ठंडी पवनें लगातार नीचे उतरती हैं। अब क्या होता है, ये जो ठंडी हवाएँ होती हैं बच्चों, इनका एक गुण होता है कि ये वर्षा नहीं करती हैं, है ना। तो ये वाला जो रीजन होता है, है ना, ये वाला जो रीजन होता है, इसमें बिल्कुल न्यूनतम वर्षा होती है। यही कारण है कि यहाँ पर अधिकतर मरुस्थलों का विकास पाया जाता है। मैक्सिमम मरुस्थल देखेंगे आपको इन्हीं अक्षांशों में देखने को मिलेंगे। यदि और कहीं पर मरुस्थल पाया जा रहा है तो उसका कोई पर्टिकुलर रीजन हो सकता है कि उस भौगोलिक क्षेत्रफल की कुछ स्पेशल दशाएँ हो सकती हैं कि मान लीजिए वृष्टि छाया क्षेत्र में है या फिर महाद्वीप के आंतरिक क्षेत्रफल में, जैसे आप देखेंगे यहाँ पर गोवी है, है ना, तो ये आंतरिक मरुस्थल का भी एग्जाम्पल है, इंटीरियर डेजर्ट का एग्जाम्पल है कि यहाँ तक पवनें पहुँच ही नहीं पाती, आती हैं तो उनमें आर्द्रता खत्म हो जाती है, तो उनके कुछ अन्य रीजन भी हो सकते हैं। लेकिन आप देखेंगे तीस से चालीस में आपको मैक्सिमम डेजर्ट देखने को मिलते हैं, ठीक। तो एक पॉइंट ये याद रखना है। इसके अलावा अधिकतम मरुस्थलों का विकास बच्चों महाद्वीपों के पश्चिमी किनारे पर होता है। वेस्टर्न साइड में आप देखेंगे, देखिए यहाँ पर आप पहले मैप में देख लीजिए, देखिए यहाँ पर आप देखिए आटाकामा हो गया, पेंटागोनिया हो गया, यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया अमेरिकन डेजर्ट है इतने सारे, ये पश्चिम की ओर है। सहारा का विकास भी पच्चीस पश्चिम से ही हुआ है। ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट देखेंगे आपको पश्चिम में देखने को मिलेगा थार। तो मैक्सिमम डेजर्ट पश्चिम की ओर ही डेवलप्ड होते हैं या बनते हैं। उनके पीछे भी एक रीजन है। पहला रीजन तो एक ये हो गया, मैंने आपको बता दिया तीस से चालीस वाला, यहाँ पर ठंडी हवाएँ उतरती हैं। दूसरा रीजन क्या है कि यहाँ पर जो बच्चों व्यापारिक हवाएँ चलती हैं, आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा, व्यापारिक हवाएँ इस प्रकार से चलती हैं ना, इस प्रकार से चलती हैं, ये इस प्रकार से है ना।
उत्तरी गोलार्ध में इस प्रकार से चलती हैं, ये इस प्रकार से चलती हैं। तो क्या होता है कि जैसे मान लीजिए ये महाद्वीप है, है ना, ये महाद्वीप है मान लीजिए, ये महाद्वीप है। अब व्यापारिक पवनें इस प्रकार से चल रही हैं, है ना, इस प्रकार से चल रही हैं। अब ये क्या होता है, जब भी किसी समुद्र से, सागर से अपने साथ नमी लेती हैं तो महाद्वीप के पूर्वी किनारे में और थोड़ी बहुत मध्य किनारे में बारिश करती हैं और पश्चिम तक जाते जाते इनमें नमी समाप्त हो जाती है, इनमें आर्द्रता नहीं रह जाती है। इस कारण से महाद्वीपों के पश्चिम में बिल्कुल न्यूनतम वर्षा होती है या फिर नहीं होती है। तो एक कारण ये भी है कि व्यापारिक जो पवनें महाद्वीपों के पश्चिमी किनारे तक पहुंचती हैं तब तक इनमें आर्द्रता पूर्णतः समाप्त हो जाती है, नमी पूर्णतः समाप्त हो जाती है। इस कारण से महाद्वीपों के पश्चिमी किनारे पे या फिर वेस्टर्न साइड में ये बहुत कम वर्षा करती हैं। यहाँ पर जो जलवायु पाई जाती है बच्चों, शुष्क जलवायु पाई जाती है या फिर मरुस्थलीय जलवायु पाई जाती है। जबकि आप पूर्वी किनारों में देखेंगे महाद्वीप को, महाद्वीपों के, तो यहाँ पर आर्द्र या फिर मानसूनी जलवायु पाई जाती है, मानसूनी जलवायु पाई जाती है। बीच में आप देखोगे तो बीच में भी आर्द्र जलवायु या फिर अर्ध शुष्क जलवायु पाई जाती है। तो आपको एक रीजन ये भी याद रखना कि पश्चिमी किनारों तक जाते जाते व्यापारिक पवनों में नमी खत्म हो जाती है, नमी समाप्त हो जाती है। इस कारण से यहाँ पर बहुत कम वर्षा होती है। तो एक रीजन ये भी है कि मैक्सिमम मरुस्थलों का विकास महाद्वीपों के पश्चिमी किनारों पर होता है। तो ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं ना। तो ये सारे पॉइंट, एक एक रीजन और है कि जो ये महाद्वीपों के पश्चिमी किनारे हैं ना बच्चों, यहाँ पर एक ठंडी जलधाराएं भी चलती हैं, है ना, ठंडी जलधाराएं चलती हैं, जिससे यहाँ पर हाई प्रेशर का क्षेत्र बनता है और पवनें अपोजिट डायरेक्शन में मूव होती हैं। तो एक रीजन ये भी है कि यहाँ पर पश्चिमी किनारों पर मरुस्थल देखने को मिलते हैं ना, यहाँ का पवनें ठंडी हो जाएंगी और ठंडी पवनें वर्षा नहीं करती हैं। तो एक रीज़न ये भी होता है कि पश्चिमी किनारों पर मरुस्थलों का विकास होता है। तो ये आपको मरुस्थलों का वितरण भी याद रखना कि कहाँ कहाँ पर मरुस्थल बन रहे हैं, क्यों बन रहे हैं। खासतौर पर सिविल सर्विसेज के जो एग्जाम होते हैं यूपीएससी, पीसीएस जैसे, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये वाला पर्टिकुलर टॉपिक, है ना। चलिए आगे बात करते हैं। अब जरा मरुस्थल देख लेते हैं पूरे विश्व में कौन कौन से मरुस्थल हैं, फिर एक एक करके हम इनको डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। चलिए देखिए, सबसे पहले यहाँ अमेरिका में आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर पश्चिमी किनारे पर कुछ मरुस्थल देखने को मिलेंगे, जैसे ग्रेट बेसिन है, मोजाव है, सोनोरन है, चिहुआ हुआन है, ये सबसे बड़ा है। एक और कौन सा है, चिहुआ हुआन, चिहुआ हुआन, ठीक है। एक और डेजर्ट यहाँ पर ये है। तो ये तीन चार मरुस्थल आपको याद रखना है, नॉर्थ अमेरिका और यूएसए जो है अमेरिका कंट्री है, यहाँ पर इनका विकास देखने को मिलता है या फिर यहाँ पर ये पाए जाते हैं। यहाँ आप देखेंगे चिलू, चिली और पेरू में है ना, पश्चिमी किनारे में यहाँ पर एक आटाकामा मरुस्थल है जो कि तटीय डेजर्ट है या फिर कोस्टल डेजर्ट है। तटीय मरुस्थल का एग्जाम्पल है, यदि कभी एग्जाम्पल में आ गया इनमें से कौन सा तटीय मरुस्थल का एग्जाम्पल है या फिर कोस्टल डेजर्ट का एग्जाम्पल है, तो आप आटाकामा को टिक कर सकते हैं। ये पश्चिमी किनारे पर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर पेरू की ठंडी जलधारा भी चलती है, है ना, और विश्व का शुष्कतम मरुस्थल है, अभी हम डिटेल आगे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे आपको पेंटागोनिया डेजर्ट देखने को मिलेगा, है ना, ठंडा डेजर्ट है ये।
और देखते हैं हम, यहाँ पर आप देखिए नामिब है और कालाहारी है ना, अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका में आप देखने को मिलेंगे, साउथ अफ्रीका में देखने को मिलेगा। यहाँ पर यहाँ पर आप देखेंगे दुनिया का सबसे बड़ा जो गर्म डेजर्ट है, हॉट डेजर्ट है, सहारा, है ना, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा उत्तरी अफ्रीका में। लगातार ये दक्षिण की ओर फैलता जा रहा है, ठीक है, ये आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देखेंगे अरेबियन डेजर्ट है, दूसरा सबसे बड़ा जो गर्म मरुस्थल है अरेबियन डेजर्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देखेंगे ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट बहुत सारे हैं, गिब्सन है, सिम्पसन है, विक्टोरिया है, तो बहुत सारे अभी हम डिटेल में एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में बहुत सारे झुंड में आपको डेजर्ट देखने को मिलते हैं। कर मकर रेखा बिल्कुल बीच से होकर के गुजरती है, देखिए तीस से चालीस के बीच में आपको देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको गोवी डेजर्ट देखने को मिलेगा मंगोलिया और चाइना में, है ना, ये ठंडा मरुस्थल है, आपको याद रखना है। इसके अलावा आंतरिक मरुस्थल का भी एग्जाम्पल है, कभी एग्जाम में आ जाए इनमें से कौन सा आंतरिक मरुस्थल का एग्जाम्पल है। आंतरिक मरुस्थल मतलब ऐसे मरुस्थल इंटीरियर डेजर्ट जो महाद्वीपों के बीचों बीच पाए जाते हैं ना, जैसे ये हो गया गोबी हो गया, किजिलकुम हो गया, कराईकुम हो गया, तो ये सब किसके एग्जाम्पल है, है ना। इसके अलावा टकला मकान हो गया, तो ये सब महाद्वीपों के आप देखेंगे बीच में स्थित है, तो ये आंतरिक मरुस्थल के भी एग्जाम्पल हो जाते हैं। ये सब ठंडे मरुस्थल हैं, एक एक करके हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करते हैं, ठीक है। इसके अलावा ईरान में आप देखेंगे दस्ते लूट, दस्ते कावेर डेजर्ट है, है ना, अभी हम देखेंगे। इसके अलावा जो ग्रीनलैंड है ये भी एक ठंडा मरुस्थल है, है ना, यहाँ पर आप देखेंगे आर्कटिक डेजर्ट है और नीचे आपको अंटार्कटिक डेजर्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये पूरे मैंने आपको एक एक करके डेजर्ट समझा दिए। अब मैं थोड़ा सा जो कुछ कुछ इंपॉर्टेंट है जिनमें ज़्यादा डिटेल पूछी जाती है एग्जाम एग्जाम में, उनको हम एक एक करके यहाँ पर डिटेल में भी डिस्कस करते हैं। तो टॉपिक को आगे डिस्कस करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको अपडेट देना चाहूँगा कि हमारा 2022 का एसएससी का टारगेट बैच बिल्कुल लाइव है। यदि आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं या फिर एसएससी से रिलेटेड किसी भी एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं, सीजीएल हो, सीपीओ हो, है ना, तो आप हमारे बैच को ज्वाइन कर सकते हैं बच्चों। हमारा बैच लाइव है, वहां पर हमारी सारी एक्सपर्ट फैकल्टी आपको टीच करेगी, गाइड करेगी, है ना, चाहे वो मैथ्स हो, रीजनिंग हो, जीके जीएस हो, सभी सब्जेक्ट एक्सपर्ट फैकल्टी के द्वारा पढ़ाए जाएंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, प्ले स्टोर से आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, वहां पर बाकी डिटेल आप देख सकते हैं। इसके अलावा यदि आप डी एस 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 सी, है ना, कोड याद रखना डी एस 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 सी, यदि आप कूपन कोड यूज करते हैं तो आपको एडिशनल या फिर एक्स्ट्रा पाँच सौ रुपए का डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। तो कोड नहीं भूलना है, D S S C, D S S S S C ये कोड है, आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं, इंडिविजुअल कोर्स में इंडिविजुअल सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी हो या फिर इंडियन ज्योग्राफी हो, तो रूट एप्लीकेशन पर आप इंडिविजुअल मुझसे ज्योग्राफी पढ़ सकते हैं। वहाँ पर मेरा फाउंडेशन बैच चल रहा है ज्योग्राफी का, तो मेरा बैच वहाँ पर लाइव है, आप वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं मेरा बैच। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आपको करना क्या है, डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से रूट एप्लीकेशन को। आप डाउनलोड करेंगे तो सारे सब्जेक्ट आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। यदि मान लीजिए आपको सिर्फ हिस्ट्री पढ़ना है, सिर्फ साइंस पढ़ना है, तो ये फैसिलिटी आपको अवेलेबल है। आप इंडिविजुअल एक एक सब्जेक्ट भी वहाँ पर पढ़ सकते हैं, ठीक है। ज्योग्राफी है, अर्थमेटिक एडवांस का मैथ्स है, पॉलिटी का बैच है, साइंस का है, हिस्ट्री का है, इंग्लिश का है, सारे सब्जेक्ट आपको वहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। तो एक बार आप हमारी रूट एप्लीकेशन को विजिट ज़रूर कीजिए। चलिए आगे हम टॉपिक को डिस्कस करते हैं, ठीक है। ये सारे हमने डेजर्ट देख लिए, अब एक एक करके हम देखते हैं। सबसे पहले हम ठंडे या फिर शीत जो मरुस्थल है, कोल्ड डेजर्ट है, इनको हम समझ लेते हैं बच्चों। देखिए सबसे पहले है गोबी मरुस्थल, है ना, काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है गोबी मरुस्थल। तो ये कहां पर है? चीन और मंगोलिया की बॉर्डर पर स्थित है, दोनों देशों में स्थित है, चीन और मंगोलिया। मंगोलिया इसका सबसे बड़ा हिस्सा चीन में, ज्यादातर इसका जो पार्ट है वो कहां पर है? चीन में। ये देखिए ये चीन है बच्चों, ये चीन और मंगोलिया की बॉर्डर है, है ना, ये यहाँ पर। तो ये दोनों देशों में फैला हुआ। तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि चीन और मंगोलिया दो देशों में ये फैला हुआ है और ज़्यादातर हिस्सा इसका चीन में आता है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर इसकी एक विशेषता यह है खास कि यहाँ पर बैक्ट्रिन ऊँट पाए जाते हैं, है ना, बैक्ट्रिन कैमल या फिर ऊँट पाए जाते हैं। इनकी विशेषता क्या होती है? इनमें दो कुवड़ होती है इस प्रकार से, है ना। ये देखिए नॉर्मली आप देखेंगे तो एक कुवड़ होती है, है ना, ऊंट की, लेकिन इसकी जो खास प्रकार का ये ठंडे मरुस्थल में पाया जाने वाला ऊंट है, इसकी दो कुवड़ होती हैं। एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा कि इनमें से किस डेजर्ट में बैक्ट्रिन प्रकार के ऊंट या फिर बैक्ट्रिन कैमल पाए जाते हैं, तो कहां पर जो गोबी मरुस्थल है यहां पर ये पाए जाते हैं, आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा ये आंतरिक डेजर्ट का भी एग्जाम्पल है, आपको याद रखना है। आंतरिक या फिर इंटीरियर डेजर्ट का एग्जाम्पल है। आंतरिक डेजर्ट मतलब महाद्वीपों के बिल्कुल बीच में ये पाए जाते हैं, है ना। चलिए आगे बात करते हैं। <clears throat> आगे है बच्चों तकला माकान मरुस्थल, ये कहां पर है? ये भी चीन में है। आप देखेंगे यहां पर हिमालय रेंज है, है ना, यहां पर हिमालय रेंज है, यहां पर हिमालय रेंज है इस प्रकार से भारत के उत्तर में आप देखेंगे, और यहां पर ये इस प्रकार से पाया जाता है। थोड़ा सा यहां पर लोकेशन गड़बड़ है, आप देख लेना, जैसे गोबी यहां पर आपको देखने को मिलेगा, यहां पर टकला मकान देखने को मिलेगा। तो ये हिमालय के बच्चों वृष्टि छाया क्षेत्र या फिर रेन शैडो रीजन में स्थित है, आपको याद रखना है। टकला मकान मरुस्थल मुख्यतः चीन में है। हिमालय के वृष्टि छाया क्षेत्र में ये पाया जाता है, आपको याद रखना। वृष्टि छाया क्षेत्र मतलब क्या होता है? मान लीजिए ये पर्वत है, यहाँ से आर्द्र हवाएं आ रही हैं, ठीक है, तो यहाँ पर ही ये वर्षा कर देती हैं, इस क्षेत्र, क्षेत्र में ये वर्षा कर देती हैं। इसको हम क्या बोलते हैं? पवनाभिमुख क्षेत्र, जहां पर वर्षा होती है और यहां तक आते आते पवनों में आर्द्रता नहीं बसती है और ये वाला जो क्या होता है क्षेत्र होता है ये सूखा रह जाता है, इस कारण से यहाँ पर न्यूनतम वर्षा होती है, ठीक है। तो टकला मकान मरुस्थल जो है ये क्या है? वृष्टि छाया क्षेत्र में या फिर रेन शैडो रीजन में स्थित है। कई बार यहां से एक और डिवीजन कर देते हैं कि रेन शैडो डेजर्ट क्या होते हैं, तो आपको याद रखना है टकला मकान जो मरुस्थल है ये वृष्टि छाया क्षेत्र मरुस्थल का एग्जाम्पल है। इसके अलावा एक है काराकुम मरुस्थल बच्चों, ये कहां पर है? तुर्कमेनिस्तान में स्थित है काराकुम। यहां पर देखिए मध्य एशिया के देश हैं ये, तुर्कमेनिस्तान, तजाकिस्तान, किर्गिस्तान, है ना, ये सब किजिलकुम और कराइकुम, ये सब मध्य एशिया में स्थित हैं, आपको याद रखना है। कराकुम कहाँ है? तुर्कमेनिस्तान में है, ठंडा मरुस्थल है। और किजिलकुम कहाँ है? ये तजाकिस्तान में है। दोनों ठंडे मरुस्थल हैं, शीत मरुस्थल हैं, आपको याद रखना है।
इसके अलावा एक प्रमुख मरुस्थल है पेंटागोनिया डेजर्ट, ये कहाँ पर है? ये एक ठंडा और शुष्क मरुस्थल है, आपको याद रखना है। और कहाँ पर स्थित है इसकी लोकेशन जरा आप देख लीजिए, अर्जेंटाइन, अर्जेंटीना और चिली। यहाँ पर देखिए ये ब्राजील है सबसे बड़ा देश, इसके नीचे आप देखेंगे दूसरा सबसे बड़ा देश है दक्षिण अमेरिका कॉन्टिनेंट का अर्जेंटीना, और यहाँ पर है चिली, जहाँ पर अर्जेंटी जहाँ पर दुनिया की सबसे लंबी माउंटेन रेंज स्थित है एंडीज। तो यहाँ पर चिली और अर्जेंटीना में स्थित है पेंटागोनिया मरुस्थल, जो कि ठंडा मरुस्थल है और काफी शुष्क मरुस्थल है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो कौन कौन से देख लिए, तकलामाकन चीन और मंगोलिया में है, कर, कराकुम जो मरुस्थल है तुर्कमेनिस्तान में है, किजुलकुम तजाकिस्तान में है। इसके अलावा पेंटागोनिया दक्षिण अमेरिका कॉन्टिनेंट में स्थित है, कौन कौन से देशों में, चिली और अर्जेंटीना में, तो आपको याद रखना है। आगे बात कर लेते हैं, इसके अलावा यह एंडीज की वृष्टि छाया क्षेत्र में है ना, रेन शेडो रीजन बोलते हैं वृष्टि छाया क्षेत्र को। तो एंडीज पर्वत आपको पता होगा, यहाँ पर एंडीज पर्वत है, यहाँ पर इस प्रकार से एंडीज पर्वत है बच्चों, और इसके आप देखेंगे तो पूर्व में वृष्टि छाया क्षेत्र में ये स्थित है, ठीक है। आगे बात करते हैं, इसके अलावा भारत की यदि आप बात करेंगे बच्चों इंडिया की, तो आपको लगता होगा बहुत से बच्चे कि इंडिया में सिर्फ एक ही मरुस्थल है जिसका नाम है थार, है ना, लेकिन ऐसा नहीं है, भारत में भी दो मरुस्थल है, एक तो थार जो कि गर्म मरुस्थल है, अभी हम आगे डिस्कस करेंगे, और एक और है लद्दाख, है ना। लद्दाख जो है, ठीक है, लद्दाख जो है बच्चों ये भी एक शीत मरुस्थल का एग्जाम्पल है, ये भी हिमालय के वृष्टि छाया क्षेत्र में स्थित है। और इस रीजन में बच्चों पूरे भारत की कम वर्षा होती है, न्यूनतम वर्षा होती है 9.15 सेंटीमीटर, या फिर बोले लगभग साढ़े नौ साढ़े नौ सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा यहाँ पर होती है ना। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि भारत में न्यूनतम वर्षा कहाँ होती है, तो लद्दाख रीजन में ही भारत की न्यूनतम वर्षा होती है। ये हिमा पूरे भारत का शीत मरुस्थल है, ठीक है। भारत में भी दो मरुस्थल याद रखना, एक तो थार आपको पता ही होगा और एक लद्दाख, ये शीत मरुस्थल है और ये गर्म मरुस्थल है, ठीक है, उष्ण मरुस्थल है, आपको याद रखना है। तो लद्दाख मरुस्थल भारत में, भारत का शीत मरुस्थल है, यहाँ पर न्यूनतम वर्षा होती है और हिमालय के बच्चों ये वृष्टि छाया क्षेत्र में स्थित है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे डिस्कस करेंगे। अगला है बच्चों उष्ण, अभी हमने शीत मरुस्थल देख लिए, मैन मैन पेंटागोनिया हो गया, टकलामाकान हो गया, किजिलकुम हो गया, कराईकुम हो गया, है ना, ये सब ठंडे मरुस्थल के एग्जाम्पल हैं। आगे हम देखते हैं उष्ण मरुस्थल, तो एक है बच्चों चिहुआहुआन, चिहुआहुआन ये उत्तर अमेरिका कॉन्टिनेंट में स्थित है, पश्चिमी तट पर स्थित है, गर्म मरुस्थल है और सबसे बड़ा मरुस्थल है उत्तरी अमेरिका का, ठीक है। इसका विस्तार अमेरिका और मैक्सिको देशों में है। यहाँ आप देखेंगे ये अमेरिका है और इसी के नीचे आपको मैक्सिको देखने को मिलेगा यहाँ पर, तो अमेरिका और मैक्सिको में इसका विस्तार है। यह नॉर्थ अमेरिका का सबसे बड़ा डेजर्ट है, आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा कुछ अन्य मरुस्थल भी है, यहाँ पर भी मरुस्थलों की श्रृंखला देखने को मिलती है। एक है मोजावे डेजर्ट, अमेरिका के कैलिफोर्निया राज्य में स्थित है यह, यह उत्तर अमेरिका कॉन्टिनेंट का गर्म मरुस्थल है। इसके अलावा सोनोरन और ग्रेट बेसिन, ये भी कहां पर हैं, उत्तरी अमेरिका कॉन्टिनेंट में अमेरिका के अंतर्गत आते हैं। तो चारों के नाम याद रखना है, चिहुआहुआन, मोजावे, सोनोरन और ग्रेट बेसिन, ये सब कहां पर है, नॉर्थ अमेरिका में, यहां पर आप देख सकते हैं, ठीक है, पश्चिमी किनारे में आपको देखने को मिलेंगे।
चलिए आगे देखने को, आगे देखते हैं। अब देखिए गर्म में अगला सबसे महत्वपूर्ण डेजर्ट जो है बच्चों वो है सहारा, है ना। आप सभी को पता होगा, काफी टाइम से आप पढ़ते आ रहे होंगे यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो। तो कर्क रेखा पर यह स्थित है, कर्क रेखा इससे होकर के गुजरती है। आपको पता होगा अफ्रीका कॉन्टिनेंट एकमात्र ऐसा कॉन्टिनेंट है जिससे तीनों प्रमुख जो रेखाएं हैं, एक तो जीरो डिग्री है ना, जीरो डिग्री जिसको हम इक्वेटर बोलते हैं, भूमध्य रेखा बोलते हैं, एक कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश मकर रेखा। तो अफ्रीका एकमात्र ऐसा कॉन्टिनेंट है जिससे तीनों रेखाएं होकर के गुजरती हैं, ठीक है। तो जो सहारा डेजर्ट है बच्चों, इससे कर्क रेखा होकर के गुजरती है, आपको पता होना चाहिए। और सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान है, हॉट डेजर्ट है। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा इनमें से कौन से, कौन सा सबसे बड़ा गर्म डेजर्ट है या फिर हॉट डेजर्ट है, तो आपको पता होना चाहिए सहारा डेजर्ट सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर एक स्थान भी है अल अजीजिया, जो कि विश्व के सबसे गर्म स्थानों में एक आता है। वैसे तो अब वर्तमान में शायद डेथ वैली है अमेरिका का, लेकिन ये सेकंड नंबर का सबसे गर्म स्थान है अल अजीजिया। यहीं पर अल्जीरिया देश है, उसका एक स्थान है, आपको याद रखना है। सहारा डेजर्ट का ही ये पार्ट है, आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर एक जनजाति भी पाई जाती है बच्चों, बर्बर जनजाति पाई जाती है ना। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा बर्बर जनजाति कहाँ पाई जाती है, तो जो डेजर्ट यहाँ पर सहारा है अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, तो यहाँ पर ही बर्बर जनजाति का निवास स्थान है, तो ये बात भी आपको याद रखना है, ठीक है। एक कालाहारी डेजर्ट है बच्चों, कालाहारी डेजर्ट, ठीक है। ये कहाँ कहाँ पर है? बोत्सवाना, नामीबिया और दक्षिण अफ्रीका। यहाँ से क्वेश्चन आता है कि कालाहारी डेजर्ट का विस्तार किन किन देशों में है, तो बोत्सवाना, नामीबिया और दक्षिण अफ्रीका। यहाँ पर आप देखेंगे दक्षिण अफ्रीका के दक्षिणी पार्ट में यहाँ पर तीन देशों में ये फैला हुआ है, आपको याद रखना है। इसके अलावा यहाँ से एक और क्वेश्चन आता है कि यहाँ पर एक खास जनजाति रहती है, बुशमैन, है ना। बुशमैन जनजाति का निवास स्थान कहाँ पर है, तो कालाहारी डेजर्ट में ही बुशमैन जनजाति निवास करती है, आपको याद रखना है, ठीक है। जरा ये मैप में भी आप देख लीजिए, ये सहारा डेजर्ट मैंने ऊपर बताया है, ठीक है, ये देख लीजिए। और एक इसके अलावा बच्चों सहारा डेजर्ट जो रेगिस्तान है, इसकी एक विशेषता भी है, ये लगातार अपना विस्तार करते जा रहा है और दक्षिण की ओर ये फैल रहा है। कैसा? दक्षिण की ओर ये लगातार इस प्रकार से फैलते जा रहा है, ठीक है। और जहां पर ये फैल रहा है ना बच्चों, इस रीजन को बोलते हैं साहेल क्षेत्र। कौन सा क्षेत्र बोलते हैं? साहेल क्षेत्र। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा साहेल क्षेत्र क्या है, तो साहेल क्षेत्र वह क्षेत्र है बच्चों अफ्रीका कॉन्टिनेंट का, जहां पर सहारा मरुस्थल सॉरी दक्षिण की ओर लगातार फैलता जा रहा है, ठीक है। तो आपको याद रखना है साहेल क्षेत्र, ठीक है। तो इतनी चीजें हो गई, कालाहारी भी मैंने आपको बता दिया। आगे डिस्कस करते हैं, अगला मरुस्थल समझते हैं। अगला है बच्चों अरबी मरुस्थल या फिर अरब प्रायद्वीप, अरब पेनिनसुला। मैंने कई बार आपको लेक्चर में बताया कि अरब पेनिनसुला विश्व का सबसे बड़ा पेनिनसुला है। पेनिनसुला क्या होता है? जो तीन ओर से जल से घिरा हुआ होता है, ठीक है। ये अरब प्रायद्वीप है, अरब पेनिनसुला है, विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप है और यहाँ पर ही एक मरुस्थल पाया जाता है, एक रेगिस्तान पाया जाता है, जिसका नाम है अरब रेगिस्तान, ठीक है। अरब प्रायद्वीप में अरब रेगिस्तान। अब इसके भी दो पार्ट हैं बच्चों, आपको याद रखना। एक है रूब अल खली रेगिस्तान और एक है अन नफूद मरुस्थल। ये इसके ही दो पार्ट हैं। ये दुनिया का सबसे रेतीला मरुस्थल है, आपको याद रखना है। यहाँ पर रेत बहुत ज्यादा पाई जाती है, आपको याद रखना है। इसके अलावा यहाँ पर ऑयल पेट्रोलियम भी बहुत अधिक मात्रा में आपको पता होगा, ऑयल एक्सपोर्टिंग कंट्री या फिर जो सबसे ज्यादा ऑयल पेट्रोलियम का उत्पादक करती हैं, यहाँ पर ही आपको देश देखने को मिलेंगे। जैसे देखिए सऊदी अरब हो गया, इराक हो गया, यमन हो गया, ओमान हो गया, यूएई हो गया, कतर हो गया, कुवैत हो गया। तो ये सब इस डेजर्ट का पार्ट है और यहाँ पर काफी ज्यादा पेट्रोलियम का उत्पादन भी होता है, ठीक है। तो अरबी डेजर्ट दूसरा सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल है, दूसरा सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल है, आपको याद रखना है। और ये दो इसके पार्ट हैं तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। सबसे बड़ा रेतीले मरुस्थल है ये। आगे बच्चों ईरान में इसी का पड़ोसी आप यहां पर देखेंगे, ईरान देश है, है ना। यहां पर आप देखेंगे ये, है ना, ईरान देश है। तो यहां पर भी आपको दो मरुस्थल देखने को मिलते हैं, एक है दस्त ए कावेर और एक है दस्ते लूट, ठीक है। इनकी विशेषता क्या है, जो दस्ते कावेर डेजर्ट है बच्चों, इसे ग्रेट सॉल्ट डेजर्ट भी कहा जाता है, क्योंकि यहां पर नमक काफी ज्यादा मात्रा में पाया जाता है, यहां पर खारापन काफी ज्यादा पाया जाता है, इसलिए इसको ग्रेट सॉल्ट डेजर्ट भी कहा जाता है, दस्ते कावेर डेजर्ट। और एक है दस्ते लूट डेजर्ट, इसे ये कहां पर है, ये पूर्वी ईरान में देखने को मिलेगा, दोनों ईरान में है, तो ये आपको याद रखना है। दस्ते लूट, दस्ते कावेर कहां पर है, ये गर्म मरुस्थल के एग्जाम्पल हैं, ईरान में आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में भी देखेंगे तो पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में या फिर मध्य पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में आपको पूरे बहुत सारे डेजर्ट देखने को मिलते हैं, एक श्रृंखला देखने को मिलती है, जैसे Tanami, Great Sandy, Gibson, Great Victoria, Simpson, ये देखेंगे आप। ये तनामी है, ग्रेट सैंडी है, ग्रेट डेजर्ट है, सबसे बड़ा यहाँ पर विक्टोरिया है, सिम्पसन है, ठीक है। तो ये पूरा पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया आप देखेंगे तो मरुस्थल यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। इसी कारण से बच्चों ऑस्ट्रेलिया को क्या बोला जाता है, ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश भी कहा जाता है। एग्जाम में क्वेश्चन आता है प्यासी भूमि का देश किसको कहा जाता है, किस कॉन्टिनेंट को कहा जाता है, तो ऑस्ट्रेलिया को कहा जाता है। उसका रीजन है बच्चों, उसका रीजन ये है कि यहां पर वर्षा बहुत कम होती है, खासतौर पर पश्चिमी, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में। इस कारण से इसे प्यासी भूमि का देश कहा जाता है, या फिर ऐसा भी बोल सकते हैं यहाँ पर डेजर्ट बहुत ज्यादा है और डेजर्ट का विकास वहीं होता है जहाँ न्यूनतम वर्षा होती है, तो इस कारण से इसको प्यासी भूमि का देश कहा जाता है, आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा थार, हमारे भारत का जो एकमात्र गर्म मरुस्थल है थार, उसको देख लेते हैं। तो ये भारत और पाकिस्तान में फैला हुआ मरुस्थल है बच्चों, ये देख लीजिए, ये राजस्थान राज्य में है मुख्यतः यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर भारत और पाकिस्तान में मैक्सिमम पार्ट इसका आपको इंडिया में ही देखने को मिलेगा। इसकी विशेषता क्या है, ये सर्वाधिक जनघनत्व, सबसे ज्यादा जनसं-, जनसंख्या निवास है पॉपुलेशन डेंसिटी के हिसाब से, मतलब कम क्षेत्रफल में ज्यादा पॉपुलेशन निवास करती है, इसको हम बोलते हैं पॉपुलेशन डेंसिटी। तो सर्वाधिक जनघनत्व वाला जो डेजर्ट है वो है थार डेजर्ट, जो कि भारत और पाकिस्तान में बच्चों पाया जाता है। तो यहाँ पर बच्चों हमने जो शीत मरुस्थल थे, इसके अलावा जो गर्म मरुस्थल थे वो हमने यहाँ पर देख लिए, है ना। अब देख लेते हैं तटीय मरुस्थल, हमने चार भागों में इसका डिवीजन किया था, उसमें से एक था तटीय मरुस्थल, तो इसको भी देख लेते हैं। देखिए तटीय मरुस्थल में यदि आप देखेंगे तो <clears throat> आटाकामा आपको याद रखना है, ये कहां पर है आप देखेंगे प्रशांत महासागर के किनारे स्थित है। तो समुद्र तल से 1500 मीटर की ऊंचाई पर यह पाया जाता है, आपको याद रखना है। चिली और पेरू की बाउंड्री पर स्थित है। चिली कहां पर है ये आप देखेंगे, यहां पर चिली देश स्थित है इस प्रकार से, यहां पर ही एंडीज पर्वत आपको देखने को मिलेगा पश्चिमी किनारे पर, और यहां पर चिली पेरू की बाउंड्री पर आपको आटाकामा डेजर्ट देखने को मिलेगा। बहुत इंपॉर्टेंट डेजर्ट है बच्चों, यहां से कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहली बात तो पंद्रह मीटर की ऊंचाई पर स्थित है समुद्र तल से। देश याद रखना चिली और पेरू। विश्व का सबसे शुष्कतम मरुस्थल है। शुष्कतम मरुस्थल मतलब जितने भी मरुस्थल हैं उसमें सबसे शुष्कतम मरुस्थल जो है वो है आटाकामा, है ना। मतलब यहां पर जो आर्द्रता है या फिर वायु में आर्द्रता है वो बिल्कुल कम है या फिर समाप्त है। बच्चों यहां पर कुछ कुछ स्थान तो ऐसे हैं आटाकामा डेजर्ट में जहां पर कई सैकड़ों साल से वर्षा नहीं हुई, सौ दो सौ सालों से वर्षा नहीं हुई, तो इसलिए भी ये विश्व का शुष्कतम स्थान है, आपको याद रखना है, ठीक है। यहाँ अरीका, अरीका नाम का स्थान है या विश्व का शुष्कतम स्थान है, सर ड्राइएस्ट सिटी है यहाँ पर। इसके अलावा यहाँ पर नाइट्रेट जो उर्वरक बनाने के काम आता है, यहाँ पर उसके भंडार भी पाए जाते हैं। तो यहाँ पर जितने भी पॉइंट मैंने बताए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहली बात तो चिली पेरू में स्थित है, याद रखना इंपॉर्टेंट है। शुष्कतम मरुस्थल है <clears throat> विश्व का, ठीक है। इसके अलावा अरीका विश्व का शुष्कतम स्थान है और यहाँ पर नाइट्रेट के भंडार पाए जाते हैं, ठीक है। अब इसको अपन ने कहा किसमें रखा है बच्चों, इसको अपन ने रखा है तटीय रेगिस्तान में या फिर कोस्टल डेजर्ट में, क्योंकि ये प्रशांत महासागर के बिल्कुल किनारे में ये स्थित है और यहाँ पर ये विश्व का शुष्कतम स्थान है। इसके अलावा यहाँ पर <clears throat> Peru की जलधारा चलती है, आपको याद रखना है, पेरू की ठंडी जलधारा चलती है। मैंने आपको बताया था एक रीजन कि महाद्वीपों के पश्चिमी किनारों पर जो डेजर्ट पाया जाता है उसका एक रीजन ये भी है कि यहाँ पर खासतौर पर जो तटीय डेजर्ट होते हैं यहाँ पर पेरू की ठंडी जलधारा चलती है, इस कारण से यहाँ पर डेजर्ट का विकास होता है, ठीक है। एक है बच्चों नामीब मरुस्थल, इसको भी हम तटीय के अंतर्गत रखेंगे। तो ये नामीबिया में है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में आप यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर मैंने मैप बताया है, ये देखिए यहाँ पर आप देखेंगे कालाहारी इसके पूर्व में है और इसके पश्चिम में आपको नामीब डेजर्ट देखने को मिलेगा। तो ये नामीबिया में है, विश्व का प्राचीनतम मरुस्थल है, आपको याद रखना। और यहाँ पर एक खोई खोई जनजाति पाई जाती है, ठीक है। अब बच्चों कहीं कहीं जो आटाकामा और नामिब है ना, कहीं इनको गर्म मरुस्थल में रख देते हैं और कहीं कहीं ठंडे में रख देते हैं, ठीक है। तो आपको याद रखना है ये तटीय मरुस्थल का एग्जाम्पल है। इसमें क्या होता है, कहीं कहीं कुछ रीजन में यहाँ पर टेम्परेचर बहुत कम हो जाता है और कहीं कहीं ज़्यादा भी हो जाता है, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इनको आपको तटीय के अंतर्गत रखना है। इसके अलावा शुष्कतम मरुस्थल में आपको आटाकामा का नाम याद रखना है और जो नामिब मरुस्थल है ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है और ये सबसे प्राचीनतम मरुस्थल में एक है, ठीक है। ये दोनों जो हैं आटाकामा और नामिब, सबसे प्राचीन कौन सा है? प्राचीनतम मरुस्थल नामिब है। इसके अलावा आटाकामा डेजर्ट भी विश्व के प्राचीनतम मरुस्थल में आता है, ठीक है। तो ये जितने भी मरुस्थल थे आपको याद रखना है। इसके अलावा ध्रुवीय मरुस्थल बचे तो ध्रुवीय में आपको याद रखना है अंटार्कटिक और आर्कटिक, ये पोलर डेजर्ट या फिर ध्रुवीय मरुस्थल का एग्जाम्पल है, आपको याद रखना है। फिर कहीं कहीं इनको शीत मरुस्थल, कई लोग आपको क्या बताएंगे कि दो प्रकार के मरुस्थल होते हैं, एक शीत और एक उष्ण, है ना। तो शीत में के अंतर्गत इनको रख देते हैं, तो आपको याद रखना ये शीत मरुस्थल है या फिर ध्रुवीय या फिर पोलर डेजर्ट के अंतर्गत इसको रखते हैं। इसके अलावा कई जो ग्रीनलैंड है ना, उसको भी आप इसके अंतर्गत रख सकते हैं। ग्रीनलैंड को भी पोलर डेजर्ट या फिर ध्रुवीय रेगिस्तान के अंतर्गत आप रख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना। तो मुख्यतः ये चार प्रकार से हमने डिवीजन किया था, चारों प्रकार से हमने यहाँ पर समझ लिए, ठीक है। तो आई थिंक बच्चों आपको लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन भी डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपका एक बहुत अच्छा एक रिविजन हो जाए। तो पहला क्वेश्चन है, मरुस्थल में किस प्रकार की वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, कौन सी वेजिटेशन यहाँ पर पाए जाते हैं। तो इनकी वनस्पतियों को क्या बोलते हैं, मैंने पहले ऑप्शन देख लेते हैं, मरुद्भिद, मीसोफाइट, हाइड्रोफाइट या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों जो मरुस्थलों में वनस्पतियां पाई जाती हैं, फिर न्यूनतम वर्षा वाले स्थान में 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले क्षेत्रों में जो वनस्पतियां पाई जाती हैं उनको जीरोफाइट या फिर मरुद्भिदी कहा जाता है। काफी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है, विश्व का बिगेस्ट डेजर्ट कौन सा है, लार्जेस्ट डेजर्ट कौन सा है। तो ऑप्शन देख लेते हैं, ऑस्ट्रेलियन, अंटार्कटिका, सहारा या फिर गोबी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर गर्म ठंडा नहीं बोल रहा है, ओवरऑल सबसे बड़ा पूछ रहा है, तो इसका आंसर क्या होगा, अंटार्कटिक डेजर्ट विश्व का सबसे बड़ा डेजर्ट है। और ये कैसा है, ये पोलर डेजर्ट है या फिर ठंडा डेजर्ट है, है ना, या फिर शीत, शीत भी बोल सकते हैं इसको, पोलर भी बोल सकते हैं, आपको याद रखना है। ठीक है, यदि गर्म पूछते तो किसको टिक करते हैं, सहारा को, तो कंफ्यूज मत होना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वह क्षेत्र जिसमें कितनी सेंटीमीटर वर्षा होती है जहां पर मरुस्थलों का विकास होता है। तो ठीक है, तो 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा जहां पर बच्चों होती है, 25 सेंटीमीटर से कम वार्षिक प्रेसिपिटेशन होता है, वहां पर मरुस्थलों का विकास होता है। ये इसकी डेफिनेशन हमने डिस्कस की थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस क्षेत्र में मरुस्थलों की उत्पत्ति नहीं होती है, कर्क रेखा में, विषुवत रेखा में, मकर रेखा में या फिर आर्कटिक महासागर में। तो जो विषुवत रेखीय क्षेत्र होता है बच्चों, जो इक्वेटोरियल रीजन होता है, जीरो से पांच डिग्री का क्षेत्र जिसको हम डोल्ड्रम क्षेत्र भी बोलते हैं, तो इस रीजन में कभी भी मरुस्थलों का विकास आपको देखने को नहीं मिलेगा, कभी भी अर्थ में आपको इस रीजन में मरुस्थल देखने को नहीं मिलेंगे। उसका रीजन ही यही है कि यहाँ पर पर्याप्त मात्रा में डेली बेसिस पर वर्षा होती है ना, और डेजर्ट का विकास ही वहां पर होता है जहां पर पच्चीस सेंटीमीटर से कम वर्षा हो, तो इस रीजन में कभी वर्षा नहीं, कभी कभी भी डेजर्ट देखने को नहीं मिलेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किस अक्षांशीय क्षेत्र में सर्वाधिक मरुस्थलों का विकास होता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है दस से पैंतालीस, पचास से साठ, तीस से चालीस या फिर दस से पैंतीस। तो इसका सही आंसर होगा तीस से चालीस डिग्री या फिर तीस से पैंतीस डिग्री के आसपास आपको सर्वाधिक मरुस्थल देखने को मिलेंगे, क्योंकि भूमध्य रेखा से उठने वाली जो पवनें होती हैं ऊपर जाकर के ठंडी होती हैं, और तीस से चालीस दोनों गोलार्धों में ये नीचे उतरती हैं, और ठंडी पवनें कहीं भी कभी भी वर्षा नहीं करती हैं, इस कारण से यहाँ पर सर्वाधिक आपको हमारी अर्थ में मरुस्थलों का विकास देखने को मिलता है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे बच्चों, आटाकामा मरुस्थल किस क्षेत्र में स्थित है, आटाकामा डेजर्ट कहाँ पर लोकेटेड है? कर्क रेखा और मकर रेखा के मध्य में, मकर रेखा और आर्कटिक वृत्त के मध्य में, विषुवत रेखा और मकर रेखा के मध्य में। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों, जो साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट है उससे दो रेखाएँ होकर के गुजरती हैं, आपको याद रखना, एक तो विषुवत रेखा और एक मकर रेखा। तो विषुवत रेखा और मकर रेखा के मध्य में जो आटाकामा डेजर्ट है ये सिचुएटेड है, आपको याद रखना है। इसके अलावा जो तटीय मरुस्थल होता है उसका ये एग्जाम्पल है और विश्व का सबसे शुष्कतम मरुस्थल है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व का सबसे बड़ा गर्म मरुस्थल है ना, सबसे बड़ा हॉट डेजर्ट कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों, पहले ऑप्शन देख लीजिए, चिहुआहुआन, सहारा, कालाहारी या फिर गोबी। तो जो सहारा डेजर्ट है विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है बच्चों, तो करीब नब्बे हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर ये फैला हुआ है, उत्तरी अफ्रीका में स्थित है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, और लगातार इसका विस्तार हो रहा है दक्षिण की ओर, जिसको हम क्या बोलते हैं, साहेल क्षेत्र या साहेल रीजन बोलते हैं। ये सारी डिटेल मैंने आपको बहुत अच्छे से बताई थी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इनमें से कौन सा उत्तरी अमेरिका का मरुस्थल है, है ना, नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट का मरुस्थल है। आटाकामा ये साउथ अमेरिका का है, कालाहारी ये अफ्रीका का है, चिहुआहुआन सही हो जाएगा, उत्तरी अमेरिका कॉन्टिनेंट या यूएसए का सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है, सही आंसर हो जाएगा। गोबी भारत और पाकिस्तान में है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से सर्वाधिक रेतीला, जहाँ पर सर्वाधिक रेत पाई जाती है, कौन सा सर्वाधिक रेतीला मरुस्थल है? ऑप्शन देख लेते हैं, सहारा, थार, गोबी या फिर अरबी। तो मैंने आपको बताया था अरबी रेगिस्तान या फिर अरेबियन रेगिस्तान है सबसे रेतीला मरुस्थल है, यहाँ पर रेत की मात्रा काफी ज्यादा है। जो अरब प्रायद्वीप है, अरेबियन पेनिनसुला है, वहाँ पर इसकी लोकेशन है या फिर उस रीजन में ये लोकेटेड है, आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों, निम्न में से सर्वाधिक जनन घनत्व वाला मरुस्थल है ना, सर्वाधिक पॉपुलेशन डेंसिटी किस डेजर्ट में पाई जाती है? थार, सहारा, कालाहारी या फिर अरबी। तो जो थार डेजर्ट है बच्चों मुख्यतः भारत और पाकिस्तान में पाया जाता है। इसके अलावा भारत का एकमात्र गर्म रेगिस्तान है, यहाँ पर सर्वाधिक जनघनत्व पाया जाता है। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आता है, आपको याद रखना है, ठीक है। मुख्यतः भारत के राजस्थान राज्य में आपको इसको देखने को मिलेगा। अगला देख लेते हैं, विश्व का सबसे शुष्कतम मरुस्थल, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कभी मैंने आपको बताया था, अरेबियन, गोबी, आटाकामा या फिर कालाहारी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आटाकामा डेजर्ट, जो कि एक तटीय मरुस्थल है या फिर कोस्टल डेजर्ट है, ये विश्व का शुष्कतम स्थान है। इसके अलावा यहाँ पर अरीका नाम का जो एक स्थान है वो विश्व का सबसे शुष्कतम ड्राइएस्ट स्थान है। यहाँ पर एक नाइट्रेट के भंडार भी पाए जाते हैं, आपको याद रखना है। तो ये सारी डिटेल आपको मैंने बताई थी। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, निम्न में से किसे प्यासी भूमि का देश कहा जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया को बी आंसर हो जाएगा। यहाँ पर पूरी पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में आप देखेंगे मरुस्थलों की श्रृंखला देखने को मिलती है, तो इसे प्यासी भूमि का देश या फिर प्यासी भूमि की धरती भी कहा जाता है, याद रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
तो बच्चों ये 12 क्वेश्चन मैंने आपको यहाँ पर डिस्कस करा। इसके अलावा डिटेल में मैंने आपको मरुस्थलीकरण या फिर Desertification की थ्योरी भी पढ़ाई है। I think आपको इससे रिलेटेड या फिर इस टॉपिक से रिलेटेड सारे जितने भी डाउट होंगे वो क्लियर हुए होंगे। इसके अलावा कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में मुझे बताना, मैं कोशिश करूंगा उसका आंसर आपको दूं। ठीक है, तो मुलाकात होगी अगले बेहतर लेक्चर में। इसके अलावा यदि आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं तो रूट एप्लीकेशन पर मेरा बैच लाइव है, वहां पर आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ सकते हैं। डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी एप्लीकेशन की, तो वहां से आप डाउनलोड कीजिए और वहां पर, वहां पर आप सारी डिटेल देख सकते हैं। ठीक है, तो मिले, मुलाकात होगी अगले बेहतर लेक्चर में। यदि वीडियो लेक्चर आज का पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों के साथ शेयर करें। इसके अलावा वीडियो को लाइक जरूर करें। जय हिंद, धन्यवाद।